सेमसंग एटेन आटो कॉल रेकॉर्डिंग नोट वर्किंग प्रॉब्लेम नमस्कार दोस्तों सवागर अब सभी का तिकिराच यूटूब चैनल पर तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा दोस्तों कैसे आप जो है अपने डिवाइस में आटो कॉल रे रेकॉर्ट सेटिंग किया हुआ है फिर भी काम नहीं करें तो उसका अलग सॉलिशन होगा अगर आपको सेटिंग सही तरह के से करना नहीं आते उसका भी सॉलिशन आपको इसी वीडियो के अंदर पर मिल जाएगा ठीक है तो आटो कॉल रेकॉर्डिंग के रिलेटेट में जो आपको प्रॉब्लेम हो रहा है आज के इस वीडियो के साथ ही आपका जो प्रॉब्लेम है वह भी सॉल्फ हो जाएगा ठीक है तो उसके लिए दोस्तों आपको वीडियो जो है अंतक देखना होगा जो भी मैं आपको सॉलिशन बताने वालो इसको फॉलो कीजे सेटिंग और सॉलिशन दोस्तों मैं आपको यहाँ पर दोने वताने वालो सही तरह किसे सेटिंग करना है किसे सॉलिशन करना है उसके बाद जाके सॉल्फ हो जागा आपका प्रॉब्लेम वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक अगर आपको प्रॉब्लेम आ रहा है तो आप एक बार दोस्तों आपने डिवाइस को रिश्टार्ट करके देखें डिवाइस रिश्टार्ट करने के बार अगर प्रॉब्लेम सॉल्फ होते है तो ठीक है अगर प्रॉब्लेम सेम ही है तो आप सेटिंग पर जाएए ठीक है तो यहाँ पर phone option है तो इसमें आपको click करके जाना है and then आप जो है दोस्तों यहाँ पर जाए storage में clear data पर click करके ok कर देना और इसका data को clear कर दीजिए जैसे data clear होगा आप bake करें bake करने के बाद दोस्तों आप अपने call setting को open कीजिए three dots में click करके आप call setting पर जा सकते हैं and then दोस्तों यहाँ पर आपको मिलेगा कुछ इस प्रकर का interface ठीक है तो यहाँ पर दोस्तों आपको क्या करना होगा आप record call के अंदर पर जाए यहाँ पर आप record calls ठीक है auto record calls तो यह option आप enable कर दीजिए तो यह option को enable जिसे आप करोगे तो आपका auto call recording on हो जाएगा तो एक बार आप दोस्तों try करके देखिए ठीक है record करने के कोशिश करें तो इतने में दोस्तों आपका problem जो हो जाएगा definitely क्योंकि दोस्तों हमने solution के साथ सेटिंग कर दिया है तो चेक करके देखे अगर problem solve हो जाता है ठीक है अगर अभी भी दोस्तों आपको problem आ रहा है तो जाए आपने setting पर और यहाँ पर आपको on करना के दुबारा से ट्राइब करके देखे अगर इससे काम बन जाते है problem solve हो जाता है तो अच्छी बाद है फिर भी दोस्तों मान लिजिए problem आपको आ रहा है ठीक है इतना solution किया फिर भी आपको problem आ रहा है तो फिर आप क्या कर सकती है तो दोस्तों मैं आपको सजेक्स करूंगा का mobile software update करें ठीक है mobile software update करें latest version पर mobile software update करने के बाद दोस्तों इस तरह का जो प्रॉब्लेम्स रहते हैं completely fix हो जाते हैं ठीक है तो आपको mobile software भी अपडेट करना होगा और उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप क्या कर सकते आप ठट पाटी application भी आप अपर इसा ठिया तो आप इसको भी आप रिया 거us अपने प्राब्लिम्स कर सकते उमिद करते दोस्तों विडियो आपको पसन हाओगा थेंक्स पॉराचिन झाल झाल